हेलो फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो एक और कंपैरिजन वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। अलग अलग ब्रांड के दो पॉपुलर स्मार्टफोन, एक तरफ मोटो का G eighty two five G और दूसरी तरफ Samsung Galaxy M fifty two five G. अगर आप लोग ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से कम के प्राइस में अपने लिए नया स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आज के ये कंपेरिजन वीडियो को आप लोगों को बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोनों स्मार्टफोन के अगर प्राइस की बात करी जाए तो मोटो के जी एट्टी टू फाइव जी को इक्कीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ Samsung Galaxy M fifty two five G को चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन के अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जो कि एक स्मार्टफोन के लिए इसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। मोटो के जी एट्टी टू फाइव जी में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव का एक फाइव जी प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Samsung Galaxy M fifty two five G में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट जी का एक पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस के मामले में Samsung Galaxy M fifty two five G कहीं ज़्यादा आगे निकल जाता है। इन दोनों स्मार्टफोन के अगर अंतुतु स्कोर की बात करी जाए तो मोटो के जी एट्टी टू फाइव जी का जो अंतुतु स्कोर निकल के आता है वो फोर लाख के आसपास का निकल के आता है, जबकि Samsung Galaxy M fifty two five G का अंतुतु स्कोर निकल के आता है वो फाइव लाख के आसपास का निकल के आता है। तो आप लोग अंदाजा लगा सकते हो कि Samsung Galaxy M fifty two five G performance के मामले में कितना आगे हो जाता है मोटो के जी एट्टी टू फाइव जी से। स्मार्टफोन के अगर जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर की बात करी जाए तो यहाँ भी मोटो का जी एट्टी टू फाइव जी काफी ज्यादा पीछे रह जाता है, क्योंकि मोटो के जी एट्टी टू फाइव जी का गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास का निकल के आता है, जबकि Samsung Galaxy M fifty two five G का जो स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास का निकल के आता है, जो कि गेमिंग के मामले में Samsung Galaxy M fifty two five G काफी ज्यादा बेस्ट है। दोनों स्मार्टफोन के अगर हीटिंग टेस्ट की बात करी जाए, जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो मोटो के जी एट्टी टू फाइव जी को जो हीटिंग परसेंटेज निकल के आता है वो थर्टीन पॉइंट एट परसेंट का निकल के आता है, जबकि Samsung Galaxy M fifty two five G को जो हीटिंग परसेंटेज निकल के आता है वो थ्री पॉइंट एट परसेंट का निकल के आता है, जो कि हीटिंग। दोनों स्मार्टफोन के अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो मोटो के जी एट्टी टू फाइव जी में बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे एट प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। पर मोटो के जी एट्टी टू फाइव जी के पास एक बहुत बड़ा एडवांटेज है जो कि Samsung Galaxy M fifty two five G में देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि मोटो के जी एट्टी टू फाइव जी में कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसी वजह से कैमरा सेटअप काफी ज्यादा बेटर हो जाता है। वही सैमसंग गैलेक्सी M52 5G के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 64 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे 12 प्लस 5 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं सेल्फी के लिए 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि गैलेक्सी के M52 5G 25,000 रुपीज से कम के प्राइस में एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन है। दोनों स्मार्टफोन के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो मोटो के G82 5G में 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। 30 वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं गैलेक्सी के M52 5G में भी 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। 25 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन में सिक्योरिटी फीचर के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। सैमसंग गैलेक्सी M52 5G हर मामले में मोटो के G82 5G से आगे निकल जाता है, पर मोटो के G82 5G के पास एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि आप लोगों को कैमरे में भी OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बाकी और मामले में सैमसंग गैलेक्सी M52 5G best है। तो अगर आप लोग भी अपने लिए एक OIS वाला कैमरा स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हो तो आप लोगों को मोटो के G82 5G की तरफ जाना चाहिए। पर अगर आप लोग को एक अच्छे कैमरा सेटअप के साथ साथ एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए जिसमें डिस्प्ले की क्वालिटी काफी अच्छी हो, गेमिंग प्रोसेसर काफी अच्छा देखने को मिल जाए, तो सैमसंग गैलेक्सी M52 5G काफी ज्यादा बेस्ट है। अगर आप लोग मुझसे जानना चाह रहे होंगे कि इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन लेना सही रहेगा, तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग सैमसंग गैलेक्सी M52 5G को ही बाई करें।